वेलकम टू तिलक अकेडमी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए इस बेल आइकोन को प्रेस कीजिए और आल पे क्लिक कीजिए थेंक यू एलो फ्रेंड्स वेलकम टू तिलक अकेडमी मैं सजिस्ट करूँगा किया इतना तो आपको याद रख नहीं है ठीक है पहली चीज देखते हैं जब भी आर्टिकल की बात करें तो किसी भाशा रंग या विशय के पहले कभी आर्टिकल यूज नहीं होता यहां पर लिखा नही लेंग्वेज जिसे आई एम स्पीकिंग हिंदी तो मैंने बोला मैं हिंदी बोल रहा हूं ठीक है आई एम स्पीकिंग हिंदी मैं यह नहीं बोलू मां आई एम स्पीकिंग द हिंदी क्योंकि हिंदी एक लेंग्वेज का नाम है उसके आगे कोई आर्टिकल नहीं लगता और लंग यानि की कलर, I want a white shirt, गलत है, I want white shirt, ठीक है, clear है, तो जब भी हम बात करें white, white की बात कर रहे हैं, तो article नहीं लगता, ठीक है, उसके बाद में हम बात कर रहे हैं, विशह है, यानि की subject है, I am teaching you English, ठीक है, I am teaching you English, मैं आपको English बढ़ा रहा हूं, ठीक है, तो इसके आगे teaching you English नहीं होगा, ठीक है, तो ये विशह, विशह मतलब कोई subject हो सकता है, भाश्राज भी एक subject के रूप में ले सकते हैं, तो वहाँ पे भी दर नहीं लगता, मतलब आर्टिकल नहीं लगता, simple जीवाद, बिमारी के नाम के आगे कभी भी आर्टिकल यूस नहीं होता, he died of diabetes, है ना, तो मैंने बोला, वो सुगर से मर गया, है ना, तो वहाँ पे the diabetes कभी नहीं होगा, मतलब यह जो बिमारी है, उसके नाम के आगे कभी भी आर्टिकल नहीं लगता, कोई भी बिमारी हो, ठीक है, इसके बाद में, दिन, याने की डे, महिना याने की मन्त, योहार, फेस् आई एम सेलिब्रेटिंग दिवाली, आप नी बोलेंगे आई एम सेलिब्रेटिंग दिवाली, ठीक है, लियर है, ठीक है, जब तक कि कोई specified नहीं होगा, ठीक है, ना, अगर मैं बोलुँ हो, कि वो वाली दिवाली, तो फिर हो सकता है, दह लगाए आजाए, तो नार्मल से आपको यह बात रखना है कि omission of article में कहा है त्योहार के नाम के आगे नहीं लगता नॉर्मल sentence में अधर्वाइस हमने पड़ा ही है कैसे लगाना है कैसे नहीं होते हैं material noun का मतलब कोई भी ऐसा ऐसा शब्द या फिर कोई भी ऐसा नाम जो की किसी material का बोध करवाता है material मतलब समझते हैं मैटर हो सकता है वस है ना जैसे की सोना याने की गोल्ड आइरन प्लेटीनम अलुमिनियम यह सब क्या बता रहे हैं एक पर्टिकुलर मैटल का बता रहें तो मैं बोल रहा हूं कोई भी ऐसा material noun होता है उसके आगे हम क्या करते हैं article नहीं लगाते तो आप यह सकते हो आई परचेस गोल्ड चेन ठीक है तो आई पर्टिकुलर आप नहीं लगाएंगे मतलब कि अगर तो उसके आगया आर्टिकल नहीं लगता उसके पाद एबस्ट्रेक्ट नाउन का मतलब क्या होता है भाव वाचक संग्या भाव वाचक मतलब कोई ऐसा नाम जो की फीलिंग्स को एक्स्प्रेस कर रहा है ठीक है एबस्ट्रेक्ट नाउन क्या लाता है जैसे कि मैं बोलू इमा पॉलिसी मतलब की इमानदारी जो होती है वह एक अच्छी नीती होती है तो अनेस्टी इस दे बैस्ट पॉलिसी अगर मैं बोलू तो इसका मतलब यह हुआ कि दो अनेस्टी कभी नहीं बोलूँगा क्यों क्योंकि आएक एप्ट्रेक्ट नाउन है भाव वाचक संग्या और इसके आगे कभी भी आर्टिकल नहीं लगता तो यह वाला जो पार्ट यह बहुत इंपोर्टेंट इसके उपर एक बार कुछन पूछन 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 होगा तो इसके उपर गहीं से पूछन आगे देखते हम दो छोटे-चोटे पॉइंट और बच रहें वह भी भी कवर करते फटाफट से जहां सबसे ज्यादा गलती होती है और फिर इस वीडियो को खतम करते हैं पहले आप स्क्रीन शॉट लें लिए पार के रही हां पिए के दो और हम समय चैया है क्या है कि कुछ ऐसे पर्टिकुलर वह यह प्रेजल वह लगुक्ossen करते हैं कहीं कहीं की जिनके बाद कभी भी आर्टिकल-पां यूजश नहीं किया जाता लूए कभी कभी क्या होता है एरर में वह पूछ लेता है ऐसे यह तो नहीं पूछता यह नॉर्मल व्यापम वगेरा पीवी की एक्जाम में लेकिन बैंक में फ़सारी बार यह पूछा जाता है ठीक है यह जो वर्ड है जैसे टाइटल ऑफ पोस्ट ऑफ रेंक ऑफ इन वर्ट के बा वागे तर यूज नहीं होता इसे टाइटल ऑ अव। ऑस्ट ऑफ जसेदा बोलते हैं पूछ ऑफम टी मेजर को अब को पीश्ट ऑबडी आई एस तो बतल म वहाँ पे आपकर पास में इनके पास में दर नहीं लगेगा को स्टों यह वग वाज़ा है क्यूंकि इसमें आठि He got the rank of Major. He got the rank of Major. तो अगर मैंने लिखा He got the rank of Major. अब धाल से देखना. मैंने क्या बोला? यहां पर आपने दर लगाया. पर मैंने यहां पर क्या लिखा है? इनके बाद नहीं लगता. पहले तो आप लगा सकते हैं, तो यह रेंक मैजर की बाद. तो यहां पर क्यों नहीं आएगा? क्योंकि यह रेंक आफ जो है, इसके बाद में आर्टिकल नहीं आता. आप समझ गए हूँजे, ठीक है? क्लियर है? कोई प्रब्लूम तो नहीं है? ठीक है, आगे बढ़ते हैं. यह बहुत जिसे इतना इंपोर्टेंट नहीं है, अगर आप बस यसे ही छोड़ा सा ध्यान रख लिजेगा बस. इसके बाद में हम देखते हैं, यह बहुत इंपोर्टेंट इसको आपको याद रख नहीं रखना है. अगर पूछा जाएगा, तो आपको बहुत उव्मीद है कि यह पूछा जाए. जितने भी यातायात के साधन होते हैं, जिसे कि बस, ट्रें, कार, एट्जिक्टरा, इन सब के पहले अगर बाइका यूज किया गया हो, तो उसके बाद कभी भी the article का use नहीं करते हैं, यहां गल्पी होती ही होती है, क्योंकि हम पढ़ने में भी या बोलने में भी बहुत frequently बोल जाते हैं, I have gone by the bus, मैं bus से गया था, मैं train से गया था, I am going by the bike, मैं bike से जा रहा हूँ, ठीके तो by the लगा देते हैं, by the नहीं होता, क्या ह होगा correct sentence, I am going by bike, I am going by train, तो हम यह बोल रहे थे, कि अभी मैंने जैसे आपको बताया, कि जो भी आतायात के साधन होते हैं, means of transportation होते हैं, अगर उनके पहले by आया हुआ होता है, तो उसके बाद हम the use नहीं करते, मतलब मैं कभी भी यह नहीं बोलूँगा, कि I am going by the bus, यह sentence गल train होगा, ठीक है कि मैं train से जा रहा हूं, बस से जा रहा हूं, कभी भी I am going by the train नहीं होगा, by the अगर लगा दिया तो गलत हो जाएगा, मतलब by के बाद the article का use नहीं होता, यह आपको ध्यान रखना है, यह important आप note कर लिजेगा, ठीक है, इसके आप से पूछा जा सकता है, ठीक यह एक नंबर बहुत माहिने रखता है, हो सकता है कोई question उसने पूछ लिया हो, और बोला हो कि क्या article लगेगा, और पता चले आप यहां पर dirt हो क्या आ जाएगा, और पता चल रहा है कि 920 था, है ना, so I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, अगर अच्छा लगा है, त ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँगा उसको notification आ जाएगा, कुछ दोस्तों में उससे बोला था playlist बनाने का, तो subject के according मैंने चैनल पर playlist बना दी है, ठीक है, और कल से आपको बिल्कुल timing से जो मैंने timing का आप से promise किया था, उस time के according आपको video deliver हो जाएगे, ठीक है, so आज के वी